नमस्कर दोस्तों स्वागत है आपका फार्मारोक्स के यूटूब एज्योकेशन चैनल में तो आज की उडियो लेक्चर में हम ऐसे हेल्थ प्रॉब्लेम और उसके सॉल्यूसन के बार में बात करेंगे जैसे की आपकी स्कीन के उपर इस तरह से फोडे हो रहा है कि जिसको हम सिफलिस का इंफेक्शन कहते हैं फिर यहाँ पर जो आप देख रहे हैं उस तरह से गौनुरिया का इंफेक्शन हो रहा है कि आपने काफी ज़्यादा मेडिकेशन से यूज की फिर भी ये इंफेक्शन जे वो ठीक नहीं हो रहा है फिर आपकी ओरल केविटी के अंदर आपके दांत में इस तरह से इंफेक्श हम देखे तो वो हो रहा है यूटी ए कि आपने काफी मेडिकेशन से यूज की फिर भी आपका यूरिन इंफेक्शन ठीक नहीं हो रहा है फिर स्कीन के इंफेक्शन भी आपके ठीक नहीं हो रहा है तो ये सभी हैल्थ प्रॉब्लेम्स को सॉल करने वाली बहुत अच्छी ट टाबलेट के बारे में है तो ये जो सब टॉपिक्स है वो हम आज की वीडियो लेक्चर के अंदर कवर करेंगे ये टाबलेट के बारे में तो सबसे पहले उसका बेजिक समझते है तो लीजोफॉर्स 600 ऐसे ग्लास का मेडिकेशन है कि जिसको हम एंटिबायोटिक्स कहते है तो लीजोफॉर्स जो है उसका ब्राणनेम है और उसके अंदर जो सॉल्ट कंपोजिशन के हम बात करें तो लीनेजोफॉर्स है कि जो 600 मिलेग्राम जितना ये एक टाबलेट के अंदर प्रेजंट होता है तो यहाप आप उसके लेबल के उपर देख सकते है कि लीनोफॉर् फिर ये मेडिकेशन का और डीब क्लास देखे तो ओकसा जॉलेडिनोन क्लास का ये एंटिबायोटिक ड्रग है कि जो बहुत सारे बैक्टेरियल इंफेक्शन को ठीक करने के लिए यूस किया जाता है कि अगर कोई एंटिबायोटिक एफेक्टिव सा भीत नहीं हो रही है त और मैंकाइन फार्मा के बारे में मैं आपको बताओ तो ये एक इंडियन मल्टीनेशनल फार्मासोटिकल कंपनी है कि जिसका हेड कॉपी जो है वो डेली में है तो अब यूस देख लेते हैं ये एंटिबायोटिक के तो लीजोफोर्स जो है वो ब्रॉंकाइडिस आपको हो पिर लंग्स में इंफेक्शन होता है नियुमोनिया, गौनूरिया, सिफलेस, कान्वे इंफेक्शन हो रहा है, थ्रॉट इंफेक्शन, यूटियाई, बॉन, जॉइंट, स्कीन, सौप टीस, मतलब की जितने भी टाइप के अलग-लग बैक्टेरेर इंफेक्शन हो रहा है औ तो लेबल में सबसे पहले आप यहाँ पर देखो, तो यहाँ पर आरेक्स लिखा है मनलब की यह प्रिस्क्रिप्शन मेज मेडिकेशन है, प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही यही रिटेल में अवेलेबल होता है, सौल्ट कंटेंट उसका 600 मिलिग्राम है और इंडियन फार्माक के स्टांडर्स के अकोडिंग टू यह टाबलेट को बनाई गई है, लिजोफ और 600 यहाँ पर उसका ब्रानेम हो गया, मैंकाइन की भी यहाँ पर डिटेल देख सकते कि जो उसके मैनुफेक्चर है, फिर टाबलेट का हम टाइप देखे तो यह फिल्म कोटेड टाबलेट है और एक टाबलेट के अंदर लिनेर सोलिड रहता है, 600 मिले ग्राम, एक्सीपियंट सर्फीजन कॉंटिटी में रहते है, और कलर उसके अंदर जो एड किया गया है, वो है टीटेनियम डायोकसेड, फिर यहाँ पर स्टॉरेज कंडिशन खास आपको दियान रखनी है, कि 30 डि आपको 4 टाबलेट्स मिलती है, वर्किंग हम देखें, तो यह जो एंटिबायोटिक के वो कैसे काम करता है, तो एंटिबायोटिक smaller target करते है बैक्टेरिया के ऊपर, तो यह जो हमारे medication ही वो क्या कर दी है, तो बैक्टेरियल सेल में होने वाली जो protein synthesis की जो process होती है, उसको य इन्हीबिट कर देता है तो क्या होता है कि अगर बैक्टेरिया के अंदर उनका जो प्रोटीन है वो प्रोटीन मानलो की नहीं बनता तो आगे जाके वो जो सैल होता है वो अपनी ग्रोथ नहीं कर पता उनकी ग्रोथ जो है वो कम हो जाती है पांचवा हम देखे तो डोज की स्टड़ी कर लेते हैं तो 600 mg once a day उसको लेनी होती है maximum two tablet per day की सबसे आपको लेना है और एक या दो tablet per day जो है वो ले सकते हैं so higher dose में उसको कभी भी use ना करें तो अब आप हमारी book भी purchase कर सकते हैं तो यहाँ पे मैं आपको book की detail भी दिखा देता हूँ तो हमारी जो book है वो अब available है कि जिसको आप order कर सकते हैं तो book order करने के लिए आप हमें whatsapp भी कर सकते हैं अब इसकी price हम देखे तो November 2023 के according to इसकी जो latest price है वो है 142 रुपिस चार tablet आपको मिलेगी एक packing के अंदर और per tablet हम price देखे तो around 35 रुपिस जितना होता है side effects हम देखते है तो diarrhea हो सकते हैं इसके करन सिरदर्ध हो सकता है नौजय और मिटिंग में लिपकी उल्टी होना पेट में दर्ध होना टेस्ट जो है हो चेंज हो सकता है और blood cell भी कम हो सकते है तो यहाँ पे मैं आपको एक book की detail दिखा देता हूँ तो book की detail देखते है PharmaRox की mobile application के उपर तो सबसे पहले आपको क्या करना है PharmaRox app जो हो download करनी है और PharmaRox app के अंदर आप जो है वो हमारी book को order कर सकते है तो book का मैं आपको detail देखाता हूँ यहाँ पे तो printed book अब available है तो उसको आप जरूर से order कर सकते हैं तो book का जो नाम है बीमारिया और उनका उपचार तो यह वाली जो printed book है उसको आप जरूर से order करे PharmaRox की mobile application से उपर या फिर हमें whatsapp कर सकते है नंबर जो है वो मैं आपको description box में as well as pin comment में दे दूँगा तो बात है topic पे और आगे समझते हैं Lizo for 600 tablet के बारे में तो उसकी और कुछ side effects देखे तो उसके करन आपको diarrhea दस्त हो सकते है headache जैसे हमने देखा यह सब फिर दूसरे कुछ side effect यह है कि dizziness नीन दाना आपके जो mouth के उपर इस तरह से white patches जैसा बन सकता है फिर irritation हो सकती है burning हो सकती है eating जैसी हो सकती है आपकी वज़ाइना के उपर कि अगर कोई ladies इसको use करती है तो यह उनको side effect हो सकती है और जो tongue होती है हमारी जो jeep होती है उसका थोड़ा बहुत color change होता है तो इस तरह से मनले कि white patches हो सकते है आपकी jeep के उपर फिर warnings देखते है तो warning यह रहेगे कि अगर आपको allergy है leesophores की या फिर lenezolid की तो उसको use ना करे अगर आप alcohol use करते है तो alcohol को use ना करे जब आप यह medication ले रहे है अगर किसे को heart related problem है किसे को kidney related problem है या फिर किसे का liver खराब है तो वो लोग भी यह medication को use ना करे फिर आपके सरीर के अंदर sodium की मात्रा कम है और thyroid hormones आपके सरीर में कम है आप thyroid के भी patient है तो भी यह medication को use नहीं करनी चाहिए pregnancy category के हम बात करे तो इसके pregnancy category C है तो pregnancy के दोरान इसको कभी भी आप use ना करे और आपने के जो gynecologist है उनकी advice जरूट से ले अगर आप यह medication use कर रहे है तो खास कर दियान रखने कि यह unsafe है pregnancy category C है और C category वाली कोई भी medication pregnancy में नहीं लेते है तो यह खास दियान रखे अब उसके कुछ drug-drug interactions हम देखे तो यहाँ पे जो आप listed medications देख रहे है यह सभी दवायों के साथ lineage audit जो है वो drug-drug interactions कर रहे हैं तो मानलो कि आप ipratropium ले रहे हैं तो उसके साथ leesophores को use ना करें तो यह दो combination कभी ना बनाएं ऐसे ही आप मानलो कि ondense eatron ले रहे हैं तो उसके साथ कभी भी combination में leesophores को use ना करें तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो मेरा ये वीडियो भी अच्छा लगेगा तो यहाँ पर click करके आप मेरा ये वीडियो भी देख सकते हैं और ऐसे ही बहुत सारे medicines के बारे में knowledge जो ही वो gain कर सकते हैं तो good luck and all the best